Hi everyone, hope you doing well. बहुत टाइम हो गया ये सीरीज़ पे कोई वीडियो बनाए और आप सबकी काफ़ी रिक्वेस्ट और स्ट्रैटेजीज थी, सो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। So today's video is part of our famous subscriber strategy series where we will be sharing the trading strategies provided by subscribers. अगर आपको भी आपकी स्ट्रैटेजी शेयर करना है लोगों से और उसका रिजल्ट्स देखना चाहते हो तो आप हमें मेल कर सकते हो, उस सेटअप का नाम और जो भी क्रेडिट्स आपको चाहिए रहेगा डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा वो सब कुछ। और एक चीज़ बताना भूल गया, अगर रिजल्ट अच्छा हुआ तो मैं क्रेडिट्स दे दूंगा, और let's say कि रिजल्ट अच्छा ना रहा तो don't worry, I will not mention your name unless you want me to. अगर आपको एनोनिमस रहना है तो भी मैं नाम नहीं लूँगा। हम ऐसे ही वीडियोस बना के हमारी trading कम्युनिटी को बड़ा कर सकते हैं। I appreciate लोग ऑलरेडी इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो आज का स्ट्रेटजी हमारे सब्सक्राइबर Danesh Nayak की तरफ से है। So today we are going to backtest another strategy which we are calling Fibonacci Pivot plus 200 EMA strategy by our subscriber Mister Danesh Nayak. ये स्ट्रेटजी मुझे बहुत अच्छा लगा सीरियसली, क्योंकि ये बहुत सिंपल टू एग्जीक्यूट है येट पावरफुल। सो उन्होंने अपने मेल में ये लिखा था कि आप इस स्ट्रेटजी को इंडेक्स में 15 मिनट्स टाइम फ्रेम में यूज़ करना। सो हम इस वीडियो में से banknifty में टेस्ट करेंगे, अगर रिजल्ट अच्छा रहा तो nifty में आगे टेस्ट करेंगे। तो इंट्रो के हम स्ट्रेटजी पे चलते हैं, जहां हम Fibonacci pivot plus 200 EMA strategy from our subscriber mister Danesh Nayak को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे इन banknifty और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. सबसे पहले हम trading व्यू ओपन करेंगे। अब इधर ऊपर क्लिक करेंगे और banknifty सर्च करेंगे और ऐड कर देंगे। अब टाइम फ्रेम को हम 15 मिनट्स कर देंगे। अब इसके बाद ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और पिवट पॉइंट स्टैंडर्ड सर्च करेंगे, तो ये बिल्ट इन इंडिकेटर आएगा, इसे हम ऐड कर देंगे। अब इसका सेटिंग्स ओपन करेंगे और इसके इनपुट में जो टाइप है ना उसमें हम फिबोनाची करेंगे और number of pivot points back को अब हम 300 करेंगे और ओके कर देंगे। अब वापस इंडिकेटर पे क्लिक करेंगे और ई एम ए सर्च करेंगे, तो ये बिल्ट इन वाला मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल आएगा, उसे ऐड कर देंगे। अब इसके भी सेटिंग्स में जाएंगे और लेंथ को 200 कर देंगे और स्टाइल में जाके कलर को वाइट कर देंगे और थिकनेस बढ़ा देंगे। लो, हो गया सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं।
First close price should be about 200 EMA. फिर a green candle should open below a pivot level and close above a pivot level. जैसे यहाँ देखिए, यहाँ प्राइस 200 EMA के ऊपर है और ये वाला जो ग्रीन कैंडल है ना, वो ये S1 level के नीचे ओपन हुआ है और क्लोजिंग इसके ऊपर दिया है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। अब entry would be at the close of the trigger candle, stop loss below the low of the trigger candle. हम इसमें भी क्राइटेरिया रखेंगे क्योंकि ये इंडेक्स पे टेस्ट करें, राइट। तो फॉर banknifty it should be maximum 150 points. अगर इसके ऊपर स्टॉप लॉस हुआ तो हम ट्रेड नहीं करेंगे और टारगेट 2 टाइम्स द रिस्क। सो यह एग्जाम्पल विन था। चलिए और एग्जाम्पल्स देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ भी प्राइस 200 EMA के ऊपर है और ये वाला ग्रीन कैंडल R2 के लेवल के नीचे ओपन हुआ है और इसके ऊपर क्लोजिंग दिया है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। सो हम इसके क्लोज पे एंट्री ले लेंगे, स्टॉप लॉस ट्रिगर कैंडल के नीचे रखेंगे और टारगेट 2 टाइम्स द रिस्क। और ये एग्जाम्पल भी विन था। चलिए, आई होप आपको बाय रूल्स क्लियर है। आगे बढ़ने से पहले I would like to give a shout out to Chart Prime, who are today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने trading करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह यूज़ करते हैं अपने एनालिसिस में। ये आपको 5 इंडिकेटर प्रोवाइड करते हैं which has more than 20 different unique confluence point जो आप आपके एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। जैसे उनका एक इंडिकेटर है चार्ट प्राइम ऑसिलेटर करके। अगर आपने इनका सब्सक्रिप्शन लिया है सो आई हाईली रिकमेंड कि आप इनका ये वाला इंडिकेटर ज़रूर एक्सप्लोर करना, क्योंकि I feel this is a powerful indicator. इस पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया भी है। इस ऑसिलेटर में उन्होंने बहुत सारे बेरिश या बुलिश सिग्नल को एक साथ क्लब कर दिया है, जैसे ये मैक्रो ओवरबॉट और ओवरसेल रीजन, ये ट्रेंड डॉट्स, ये रेगुलर या फिर हिडन डिवर्जेंस दिख जाता है आपको, या फिर ये रिवर्सल वार्निंग्स हुआ और ये माइक्रो बैंड्स हुआ एक्सेट्रा। और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें जिसको आप क्लब करके एक पावरफुल स्ट्रैटेजी भी बना सकते हो। अब सेटिंग्स में देखिए, यहाँ इतने सारे फीचर्स हैं। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता कि आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their 1 month subscription and try out their product yourself. और जितना एक्सपेरिमेंटेशन या बैक टेस्टिंग करना है कर लो, सही लगा तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करो, कौन फोर्स करता है। और डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक तो रहेगा जिसे यूज़ करके आपको उनका प्रोडक्ट 30% तक भी ऑफ मिल सकता है ऑन देयर मंथली और yearly plan. So if you find them interesting then make sure to check them out. अभी थोड़ा सेल रूल्स भी देख लेते हैं।
First, close price should be below 200 EMA. फिर red candle should open above the pivot level and close below the pivot level. जैसे यहाँ देखिए, यहाँ प्राइस 200 EMA के नीचे है और यहाँ पर एक रेड कैंडल फॉर्म हुआ है जो ये R2 के लेवल के ऊपर ओपन हुआ है और क्लोजिंग इसके नीचे दी है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। So entry would be at the close price of the trigger candle. Stop loss above the high of the trigger candle, इसमें भी सेम मैक्सिमम 150 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस। अगर उससे बड़ा रहा स्टॉप लॉस तो हम एंट्री नहीं लेंगे और target 2 times the risk. So ये एग्जाम्पल भी विन था। चलिए इसके और एग्जाम्पल्स देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ भी प्राइस 200 EMA के नीचे है और ये रेड वाला कैंडल ये पिवट के लेवल के ऊपर ओपन हुआ है और उसके नीचे क्लोजिंग दिया है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। सो हम इसके क्लोज पे एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस ट्रिगर कैंडल के हाई पे रखेंगे और target 2 times the risk. But unfortunately this was the stop loss. कोई बात नहीं, ऐसा सब होता ही रहता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ भी प्राइस 200 EMA के नीचे है और ये रेड वाला कैंडल ये पिवट लेवल के ऊपर ओपन हुआ है और नीचे क्लोजिंग दिया है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। सो हम इसके क्लोज पे एंट्री ले लेंगे, स्टॉप लॉस ट्रिगर कैंडल के हाई पे रखेंगे और target 2 times the risk. So ये एग्जाम्पल भी विन था। चलिए, आई होप स्ट्रैटेजी क्लियर है। मैं जानबूझ के इतने सारे एग्जाम्पल कवर करता हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। तो इस स्ट्रैटेजी को हम टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली विन रेट चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट देखते हैं। So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 48 are win and 52 was loss. So win rate हुआ 48%. Total gain in account was 47.71% and max drawdown is minus 10.42%. Continuous win in a row is 4 and continuous lose in a row is 9. So total duration of the test was 5.621 months. जैसे आप देख सकते हो strategy is profitable. 47.71% gain in 5.621 months का test duration is quite good. Drawdown थोड़ा हाई है, that is minus ten point four two percent, but एक इंडेक्स स्ट्रैटेजी के लिए ये उतना बुरा भी नहीं है। For a simple strategy results are impressive. Kudos to mister Danesh Nayak for sharing this strategy. आप भी आपकी स्ट्रैटेजी हमारे साथ शेयर कर सकते हो, स्क्रीन पे दिखाए गए ईमेल आईडी पे। अगर आपको उनका रिजल्ट देखना है तो हमें ज़रूर मेल करना। एज ऑलवेज जैसे मैं आपको बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर स्ट्रैटेजी को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि स्ट्रैटेजी कैसे काम करता है। So I add the strategy in the Google sheet, link in the description, and this takes the 9th position in the list. You can check the list and review और rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपकी स्क्रीन पे होगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो।
And make sure to check out Chart Prime from below description. मेरा कोड यूज़ करके आपको उनका प्रोडक्ट थर्टी परसेंट तक ऑफ भी मिल जाएगा। और अगर आपको ये वाली Backtesting sheet चाहिए तो मैंने इसे ऑलरेडी मेरे चैनल पे शेयर किया है। आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से इसको ज़रूर चेकआउट करना। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटजी आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way, so see you next time.